नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। आज हम देखेंगे महत्वपूर्ण जीके जीएस जो आर्मी अग्निवीर के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर मेरा वीडियो आपको बढ़िया लगे तो। चलिए शुरू करते हैं प्रथम सवाल से। गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? तो ये अपना पहला उपदेश सारनाथ में दिया था। गौतम बुद्ध की मृत्यु 80 वर्ष की आयु में चार सौ तिरासी ईसा पूर्व कुशीनगर में हो गई। किस नगर में? कुशीनगर में हो गई। गौतम बुद्ध शाक्य कुल से संबंधित थे और गौतम बुद्ध का बचपन का नाम सिद्धार्थ था। भारतीय नेपोलियन किसे कहते हैं? तो भारतीय नेपोलियन समुद्रगुप्त को कहते हैं। तीसरा प्रश्न, हर्षवर्धन साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? तो हर्षवर्धन साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? ये कन्नौज थी। हर्षवर्धन साम्राज्य की राजधानी कन्नौज थी, जिन्होंने अपनी राजधानी कन्नौज से थानेश्वर स्थापित की थी। कुतुब मीनार का निर्माण किसने करवाया था? तो ये कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था। कुतुब ऐबक गुलाम वंश के संस्थापक थे। भारत में अंग्रेजों ने सर्वप्रथम फैक्ट्री कहाँ स्थापित की थी? तो ये सूरत में 1608 ईस्वी से स्थापना कार्य चालू हुआ। अबुल फजल किसके शासनकाल में थे? तो ये थे अकबर के शासनकाल में। सेवन प्रश्न, आर्य समाज के संस्थापक कौन थे? तो आर्य समाज के संस्थापक दयानंद सरस्वती थे। आर्य समाज की स्थापना 1875 ईस्वी में की गई थी और रामकृष्ण मठ और रामकृष्ण मिशन दोनों की स्थापना स्वामी विवेकानंद के द्वारा की गई थी। राजा राम मोहन राय के द्वारा आत्मीय सभा, वेदांत कॉलेज और ब्रह्म समाज की स्थापना की गई थी। इन्होंने बाल विवाह और सती प्रथा जैसे कुप्रथाएं दूर की हैं। आठवां प्रश्न, सविनय अवज्ञा आंदोलन के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो वे थे लॉर्ड इरविन थे। नौवां नंबर, पलासी की लड़ाई किस वर्ष लड़ी गई थी? तो पलासी की लड़ाई सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी को, अर्थात 23 जून सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में शुरुआत हुई थी। बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला और रॉबर्ट क्लाइव के नेतृत्व में ब्रिटिश सेना के बीच लड़ी गई थी।
निम्न में से कौन सा रूसी क्रांति का जनक जाना जाता है? तो रूसी क्रांति का जनक लेनिन को जाना जाता है। वर्ष का सबसे लंबा दिन कौन सा है? तो वर्ष का सबसे लंबा दिन इक्कीस जून और सबसे छोटा दिन 22 दिसंबर है। मंगल ग्रह के कितने उपग्रह हैं? तो मंगल ग्रह के दो उपग्रह हैं। मंगल ग्रह को लाल ग्रह भी कहते हैं। यह सौरमंडल का चौथा ग्रह है। मंगल ग्रह सौरमंडल का चौथा ग्रह है और मंगल ग्रह के उपग्रह फोबोस और डिमोस हैं। अमरकंटक किस नदी का उद्गम स्थल होता है? तो ये है नर्मदा नदी का। पश्चिम में बहने वाली भारत की सबसे बड़ी नदी है। चौदह नंबर, पूर्व से पश्चिम की ओर बहने वाली नदियाँ कौन सी हैं? तो पूर्व से पश्चिम की ओर बहने वाली नदियाँ नर्मदा है। पश्चिम की ओर बहने वाली नदी नर्मदा के साथ ताप्ती और माही नदी भी है। पंद्रह नंबर, एक सींग वाले गैंडे लिए प्रसिद्ध उद्यान कौन सा है? तो ये है कांचीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, जो असम में स्थित है। कहाँ स्थित है? असम में। इसकी स्थापना उन्नीस सौ पाँच ईस्वी में किया गया था। नंदा देवी की स्थापना उन्नीस सौ बेरासी ईस्वी में, जो उत्तराखंड में है, और जिम कॉर्बेट की स्थापना उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में, ये भी उत्तराखंड में है। मानस नेशनल पार्क की स्थापना उन्नीस सौ नब्बे ईस्वी में, जहां असम में इसकी स्थापना की गई है। सोलह नंबर, कपास की खेती के लिए सबसे अच्छी मिट्टी कौन सी है? तो कपास की खेती के लिए काली मिट्टी सबसे अच्छी है। कपास के उत्पादन में भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो वो है गुजरात है, जो कपास के उत्पादन में सबसे आगे है। परमाणु की खोज किसने की है? परमाणु की खोज किसने की है? तो जॉन डाल्टन ने परमाणु की खोज की है। अठारह नंबर, डिस्कवरी ऑफ india किसने लिखी है? तो discovery of india Jawaharlal Nehru के द्वारा लिखा गया है। महात्मा गांधी के द्वारा सत्य के साथ मेरे प्रयोग, हिंद स्वराज और स्वास्थ्य की कुंजी लिखी गई है। महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में गए और दक्षिण अफ्रीका से भारत उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में लौटे।
उन्नीस नंबर, स्वर्णिम चतुर्भुज योजना किस काम से जुड़ी हुई है? तो ये जुड़ी है सड़क निर्माण से। स्वर्णिम चतुर्भुज योजना चार राज्यों को जोड़ा गया है। कोलकाता, चेन्नई, दिल्ली, मुंबई को जोड़कर एक चतुर्भुज बनाया गया है। इसी को स्वर्णिम चतुर्भुज योजना के नाम से जाना जाता है। बीसवा, विद्युत प्रवाह किस यंत्र से नापा जाता है? तो ये नापते हैं एमीटर से, और विभवांतर नापने के लिए वोल्ट मीटर का। इक्कीस नंबर, समतल दर्पण द्वारा बनाया प्रतिबिंब कैसा होता है? तो समतल दर्पण द्वारा बनाया प्रतिबिंब काल्पनिक होता है, काल्पनिक और सीधा बनाता है। बाईस नंबर, एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर का तापमान कितना होता है? तो स्वस्थ मनुष्य के शरीर का तापमान फ़ारेनहाइट डिग्री में देखेंगे अंठानवे पॉइंट सिक्स डिग्री और सेल्सियस में सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है। तेईस नंबर, प्रोटीन का पाचन कहाँ होता है? तो प्रोटीन का सबसे ज़्यादा पाचन छोटी आंत में होता है और भोजन का पाचन मुंह से शुरू होता है। टाइफाइड किस हिस्से को प्रभावित करता है? तो पर टाइफाइड आंत को प्रभावित करता है। पच्चीस नंबर, पौधे में हरा रंग किसकी मौजूदगी के कारण होता है? तो पौधे में हरा रंग क्लोरोफिल के कारण होता है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कीजिए दोस्तों।